जिला कांगडा मुख्याले धरमशालास्तित डीसी कार्याले में कारेड़त एक महिला करमचारी को डिस्मिस किया गया है एक महिला करमचारी ने फर्जी डिग्री के माध्यम से नोकरी हासल की थी जब करमचारी के नियमेतिक करण की प्रक्रिय शुरू हुई तो जांच में महिला करमचारी की डिग्री फरजी पाई गई प्रशासन की और से महिला करमचारी की डिग्री के संबंद में संबंदित युनिवस्टी से इस साल जन्वरी मां में जानकारी मंगवाई थी जिस पर फरवरी मा में संबंदित यूनिवस्टी ने प्रशासन को पत्र के माध्यम से सुचित किया कि उक्त डिग्री फेग है गौर्दलव है कि जिला प्रशासन के संग्यान में मामला आने के बाद हलांके प्रशासन ने संबंदित करमचारी को कारण बताओ नोटिस भी जारी किया था लेकिन संतोष चनक जवाब ना मिलने के चलते जिला प्रशासन ने करमचारी को नोकरी से डिस्मिस कर दिया है बहीं पुलिस में भी मामला दर्ष करवाने के आदैर चारी किये थे जिसके चलते धरमशाला पुलिस ने मामला दर्ष करके आगामे कारवाई शुरु कर दी है गौतलव है कि धरनशाला के साथ लगते क्षेतर की एक महिला दो साल पहले DC कारेले में तेनाथ हुए थी जिनकी डिग्री फेक पाई गई है जानकारी के अनुसार बर्ष 2017 के आजपास करमचारियों के नियमितिक करण का फैसला लिया गया था नियमित होने बाले करμियों को कुछ दस्तावे जम्मा करवाने होते हैं इसी बीच जिलाप्रशासन के संग्यान में ये मामला आया था जिस पर जिला प्रशासन की और से संबंद्यत यूनिवर्स्टी से करवाय गई डिगृ की जांच में उक्तमहिला करमचारी की डिग्री फेक पाई गई है इसके बाद भी प्रशासन ने करमचारी को कारण बताओ नोटिस चारी गया लेकिन उत्तर स्पस्ट ना होने पर पुलिस में मामला दर्ज करवाने के आदेश चारी किये गए पुलिस में भी एक जो क्रिमिनल कंप्लेंट है वो फाइल की जाए देखे जब से मेरे मामला हमारे संग्यान में आया और जब रेगलराइशन की बात आया है रेगलराइशन का जो प्रोसेस पांट साल के बाश होता है यहां पे और यह इग वनन से इनको रखा गया था तो यह 2018-19 में जब इनको रेगलराइश करना है 2017 के आसपास हुआ था कि इनको रेगलराइश करना है उसके बाद कुछ इनको पेपर सम्मिट करने होते हैं जब उस प्रकार से जब यह मामला हमारे संग्यान में है और जनुरी में हमको यह पता चला है जब हमने इनके डिगरी को इस करवाई बनती थी वो करवाई हमने की है नहीं फिलाल तो बस सर्विस से डिस्मिसल हुए है और क्रिमिनल जो केस है वो फाइल का निकले आदिश दे गया है